अम्मी, मैं खाना खाने के लिए उठी थी लेकिन फ्रिज में ऐसा कुछ भी नहीं है जो मैं खा सकूं। क्या खाऊं मैं अब?
ओ बेटा, इतना सारा खाना बना था, वो बिरयानी कोफ्ते, वो कहाँ गया?
मुझे क्या पता पापा।
मेरा ख्याल है भाईजान वो काम वाली ले गई है।
काम वाली ले गई है या तुम काम दिखा गए हो?
उसे क्या कहते हैं, शरफू से पूछे।
ओ शरफू।
जी साहब जी।
इधर आए ना आए।
जी सामने सर।
वो इतना सारा खाना बना था, वो कहाँ गया?
सर सिर्फ कोफ्ते ही बचे हुए हैं पांच।
कहाँ पे है वो? फ्रिज में तो कुछ भी नहीं है।
वो मामू अब्दुल इस्लाम ने ना शॉपर में डाल के फ्रिज के नीचे वाले खाने में छुपाए हुए हैं।
अबे जाहल, छुपाए नहीं है, वो बिटिया रानी के लिए ही रखे हुए हैं। जाओ निकाल कर दो उनको।
आए बीबी जी।
मैं तो ये हैरान हो रहा हूं कि पूरा बकरा था, सारा ही खत्म हो गया।
पूरा बकरा कौन सा भाईजान, मरियल सा बकरा था।
तुम्हें तो मरियल ही लगना है, तुम तो वैड़ा देख के बकरा कह रहे होते हो। मरियल सा बकरा था। कसाई ने मेरे सामने गोश्त बनाने के बाद तोला था, माशाल्लाह 28 किलो गोश्त निकला उसमें से।
तो मोहल्ले में नहीं बांटा?
कौन से मोहल्ले में बांटा है? हमारे घर तो एक बोटी नहीं भेजी। मैंने तो ईद वाले दिन भी शिकार वाले तीतर फ्रिज से निकाल के खाए।
ये देखो ना भाई, दुरानी के घर में भी नहीं गोश्त भेजा, वो बेटी के ससुराल वाले भी क्वेटे गए हुए हैं, तो कहाँ चला गया इतना गोश्त?
कर्नल साहब, सनी के दोस्त आए हुए थे, उन्होंने भी तो खाया गोश्त।
अस्सलाम वालेकुम बाबा।
वालेकुम अस्सलाम।
अस्सलाम वालेकुम डैडी।
क्या हाल है बेटा सनी, ठीक हो?
कब आए आप लोग?
अभी आए हैं यार।
मूड ऑफ ऑफ लग रहा है।
वो मूड क्या ऑफ होना है भाई, गोश्त का अफसोस कर रहे हैं जो तुम्हारे मामू के मैदे में दफन हो चुका है।
भाईजान मैंने कब इतना खाया है?
मामू अगर खाते हैं तो मान जाते हैं, क्यों ऐसा करते हैं, अपना ही तो घर है। मैं रात को पानी पीने के लिए उठा हूँ, मामू किचन में थे, फ्रिज के आगे खड़े होकर कह रहे थे खुल जा सिम सिम।
सनी।
अम्मा भुने हुए गोश्त का पतीला सामने रख के डबल रोटी के साथ खा रहे थे।
अबे नालायक, क्या फजूल बात कर रहे हो?
मैंने खुद देखा है, आप डबल रोटी के ऊपर मिख झाड़ रहे थे।
माशाल्लाह तगड़ा ऊपर से इतना है, ये तो कच्ची हड्डी में से मिख निकाल लेता है।
बाबा मैंने खुद देखा है, मामू ने छह कोफ्तों में टूथपिक लगा के फ्रीजर में रखा है। मैंने कहा ये क्या कर रहे हैं, कहते मैं मटन लॉलीपॉप बना रहा हूँ।
और ये तो वो शख्स है जो गोलगप्पों में भी कीमा भर के खाता है।
मैं क्या करूं, मेरी मुसीबत ये है, मुझे डैडी ने वसीयत की है कि कभी भी तुमने भाईजान के आगे नहीं बोलना।
हाँ जी, उन्होंने कहा हुआ है भाईजान के आगे बोलना नहीं, भाईजान के आगे खाना खूब है।
ओहो, जरा सा उसने चख क्या लिया, सारे उसके पीछे ही पड़ गए हैं।
नहीं मामा, हम कब उनके पीछे पड़ जाते हैं, इतने प्यारे हमारे मामू हैं, इनके पीछे सीढ़ी बांध दी जाए तो जफरवाल जाने वाली बस लगते हैं।
और मेले में गुम हो जाने वाले भांजे, तमीज से रहा करो।
ओए खामोश खबरदार तुम्हारे मामू हैं।
जी।